Rajasthan में Phalodi Satta Bazar में सीटों को लेकर होने वाले सौदों का अपना अलग गणित है। सट्टा बाजार ने राजनीतिक दलों और प्रत्याशियों की जीत को लेकर बड़ी भविष्यवाणी की है। चुनाव हो या फिर बारिश का मौसम और क्रिकेट व फुटबॉल के मैच ही क्यों ना हो, Phalodi के लोगों का आकलन हमेशा सटीक निकलता है। यहाँ के आकलन के दम पर करोड़ों रुपए के दाव लगने की परंपरा ने इस क्षेत्र को जहाँ ख्याति दिलाई, वहीं इसी क्षमता को सट्टा बाजार के नाम से जोड़कर बदनाम भी किया जा रहा है। कुछ व्यक्ति इस सटीक आकलन पर करोड़ों रुपए के दाव लगाकर सट्टा बाजार पर मोहर भी लगाते हैं। Phalodi Satta Bazar में पहले बरसात पर चर्चा होती थी और यहाँ के लोग आकाश देखकर बारिश होने का अनुमान लगा देते थे और इसी के अनुसार ही अपनी खेती किसानी और करने का निर्णय ले भी लेते थे। करीब तीन दशक पहले कुछ लोगों के मुंबई में संपर्क हुए और वहां से चुनाव, क्रिकेट और फुटबॉल मैच और विधानसभा, लोकसभा, पंचायत समिति व नगर परिषद के चुनावों पर भी सट्टा लगने की परंपरा का जन्म हुआ। इसमें भी सटीक आकलन से Phalodi के सट्टा बाजार पर लोगों का भरोसा जमने लगा। सट्टा बाजार में सीटों को लेकर होने वाले सौदों का अपना गणित है। राजनीतिक दलों और प्रत्याशियों की जीत के भाव अलग-अलग कारणों के चलते बदलते रहते हैं। अभी के भाव चार चरण पूरे होने के बाद के हैं। तीन चरण और होने वाले बाद के चुनावी आकलन में सीटों की संख्या घट बढ़ सकती है। आजादी से पहले जब पाकिस्तान भारत में ही शामिल था, तब Phalodi का व्यापार पाकिस्तान के सिंध प्रांत तक था, जो व्यापार यहाँ के राजशाही बाजार वर्तमान नाम सदर बाजार से ही चलता था। और आपको ये भी बता दें कि यही कारण है कि यह बाजार आज भी हेरिटेज लुक लिए हुए है। पूर्व में इस बाजार को राजशाही बाजार व्यापार मंडी के नाम से जाना जाता था। यहाँ घी, तेल, अनाज, नमक, मावा और नमक आदि का बड़ा व्यापार होता था, लेकिन आजादी के बाद सिंध से व्यापार बंद हो गया और बाद में राजशाही बाजार, सदर बाजार और फिर सट्टा बाजार में परिवर्तित हो गया। Phalodi Satta Bazar में वर्तमान में लोकसभा चुनावों को लेकर निकलने वाले भाव Phalodi के सट्टेबाज नहीं निकालते, बल्कि बीकानेर व सीकर से भाव निकलते हैं, जिसे यहाँ पर लागू किया जाता है। यहाँ की बेबाक जुबानी के कारण Phalodi Satta Bazar देश की सुर्खियों में है, जबकि यहाँ बारिश को छोड़कर किसी के भाव Phalodi में तय नहीं होते। Phalodi Satta Bazar भाजपा को 300 सीटें दे रहा है, जबकि कांग्रेस को 60 से तिरसठ सीटों का आकलन है। शेष सीटें अन्य दलों में बांट रही है। यदि Phalodi Satta Bazar का यह आकलन सही होता है तो एक बार फिर यहाँ के आकलन पर सटीकता की मोहर लग सकती है। लोकसभा चुनाव से पहले जहां भाजपा ने राम मंदिर निर्माण की बदौलत 400 पार का दावा किया था, वहीं Phalodi Satta Bazar भाजपा की 320 सीटें जीतने पर दाव लगा रहा था। चुनाव प्रक्रिया शुरू होने के बाद भाजपा की कम होते होते अब 300 तक सीटें बताई जा रही हैं। चुनाव में हार जीत के आकलन के प्रत्याशी का चेहरा, समर्थकों की चुनावी सभा में भीड़ व जातीय सहयोग के साथ पार्टी के ओहदे को ध्यान में रखते हुए भाव तय किए जाते हैं।
इस बार भी Phalodi Satta Bazar ने इन्हीं बातों को ध्यान में रखते हुए आकलन किया है। फिलहाल देखिए, Phalodi Satta Bazar ने भारतीय जनता पार्टी का जो आकलन किया है, सीटों को लेकर जो भविष्यवाणी की है, वो भविष्यवाणी 300 सीटों को है। जहां bjp बात कर रही है आपकी बार 400 पार, तो Phalodi का सट्टा बाजार कह रहा है कि bjp इस बार 300 सीटों तक पहुंच पाएगी। और जो है कांग्रेस की यदि बात की जाए तो कांग्रेस को Phalodi Satta Bazar 60 से तिरसठ सीटें जो है बता रहा है। अब देखने वाली बात यह होगी कि Phalodi Satta Bazar का ये आकलन कितना सटीक होता है, ये तो आने वाला वक्त और चुनावी परिणाम ही तय कर पाएगा। तो फिलहाल के लिए इतना ही। देखते रहिए Punjab Kesari Rajasthan. नमस्कार।